हेलो भाइयों, तो स्वागत है आप लोगों का SSC GD के एक न्यू वीडियो में। जैसे कि बहुत सारे बच्चों के मन में डाउट है कि रिजल्ट कब आएगा, physical kab hoga, सीट बढ़ने के बाद अब Expected Cutoff क्या होगा। बिहार का मैं बताऊंगा अभी, जनरल और नक्सल जिला का क्या Expected Cutoff रहने वाला है। और एक बात, जैसे कि नक्सल जिला का कट ऑफ सबसे कम जाएगा, तो क्यों कट ऑफ कम जाएगा नक्सल जिला का, वो भी हम बताते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं, हम बताते हैं कि नक्सल जिला का कट ऑफ क्यों कम जाएगा, क्या Expected Cutoff रहेगा, रिजल्ट कब आएगा। तो चलिए बताते हैं आपको। जैसे कि SSC GD 2023 के बारे में अब आप लोगों को पता होगा कि सीट बढ़ चुका है, I T B में सीट बढ़ा है और सीट बढ़ के पचास हज़ार एक सौ सतासी सीट अब हो चुकी है, ठीक है। अगर रिजल्ट की बात करें कि रिजल्ट कब तक आ सकता है, तो रिजल्ट आपका पंद्रह अप्रैल तक आ जाएगा, क्योंकि सरकार मिशन मोड के तहत जॉब देना है उसको, तो पंद्रह अप्रैल तक आपका रिजल्ट डेट आ जाएगा। वैसे अगर जनरली देखा जाए तो ऐसे रिजल्ट आना चाहिए पंद्रह मई तक, ठीक है, क्योंकि अगर दो हज़ार अठारह और इक्कीस के बहाली देखा जाए तो उसके अनुसार रिजल्ट लगभग सौ दिन के या तीन महीने के लगभग में आता है। तो आप लोग को पता होगा कभी एक मंथ हुआ है और पंद्रह अप्रैल तक और दो मंथ लगभग हो जाएगा। तो एक्सपेक्टेड है कि दो मंथ में रिजल्ट आ जाएगा। क्यों रिजल्ट आ जाएगा दो मंथ में? क्योंकि आगे आप सीपीयू का एग्जाम देखें, सीजीएल का एग्जाम देखें, प्री का, तो लगभग पचास से बावन दिन के लगभग में रिजल्ट दे दिया है। तो एक्सपेक्टेड है कि रिजल्ट इसका SSC GD का भी पंद्रह अप्रैल तक जारी कर दिया जाएगा। आप लोगों को पता होगा रिजल्ट के बाद लगभग दो महीने का समय physical के लिए मिलता है, लगभग पचास दिन का समय मिलता है physical के लिए। लेकिन इस बार हमको जहाँ तक लगता है कि तीस से चालीस दिन का समय मिलेगा। इस तरह अगर तरीके से देखा जाए तो आपका physical होगा जून जुलाई में आपका physical होगा। तो physical और रिजल्ट कब आएगा आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा। तो चलिए हम बिहार के पहले नक्सल डिस्ट्रिक्ट का कट ऑफ देखेंगे, फिर उसके बाद जनरल डिस्ट्रिक्ट का कट ऑफ देखेंगे, एक्सपेक्टेड कितना रहेगा और नक्सल डिस्ट्रिक्ट का कट ऑफ क्यों कम रहेगा। उससे पहले हम कुछ और चीज़ों को जैसे देख लेते हैं। जैसे अगर बिहार का मैंने कुछ डाटा निकाला हुआ है, जैसे बिहार में अगर देखा जाए कि टोटल सेट की, सीट कितना है, मेल की बात करें हम, अगर बिहार में मेल की बात करें तो टोटल सीट जनरल में अठारह सौ तिरसठ, नक्सल में पंद्रह सौ इकसठ और बॉर्डर में आठ सौ बयालीस सीट है। और फीमेल की बात करें तो जनरल डिस्ट्रिक्ट में दो सौ बाईस सीट, नक्सल डिस्ट्रिक्ट में एक सौ पचासी सीट और बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में उनसठ सीट है। अगर ओवरऑल टोटल देखा जाए कि बिहार में कितना सीट है, तो बिहार में टोटल पचास हज़ार एक सौ सतासी में सैंतालीस सौ बत्तीस पोस्ट है, लड़का लड़की और पूरा बॉर्डर जनरल डिस्ट्रिक्ट मिला करके। अगर इसको हम परसेंटेज से देखें तो टोटल पोस्ट का बिहार में परसेंटेज सीट में हो जाएगा आपका लगभग साढ़े नौ परसेंट, मतलब पचास हज़ार एक सौ सतासी में सैंतालीस सौ बत्तीस सीट है, इसका परसेंटेज करेंगे तो लगभग आपका साढ़े नौ परसेंट ये बिहार में सीट मिला है इस वैकेंसी दो हज़ार तेरह में SSC GD के लिए।
बिहार के नक्सल जिला में जैसे कुछ पॉइंट है, जैसे आप लोग बताते हैं नक्सल जिला की हम भी बात कर रहे हैं कट ऑफ के डिटेल्स की। जैसे पहले नक्सल जिला में आपको पता होगा सोलह जिला था, दो हज़ार इक्कीस S S C G D के बहाली में सोलह जिला को नक्सल माना गया था। इस बार छः जिला को निकाल के मात्र दस जिला को ही नक्सल माना गया है। तो इसके अनुसार आपको पता होगा आठ गुना रिजल्ट आने वाला है। टोटल सीट नक्सल में पंद्रह सौ इकसठ है, उसके आठ गुना यानी बारह हज़ार चार सौ अट्ठासी स्टूडेंट को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और मेडिकल के लिए इकतीस सौ बाईस स्टूडेंट को बुलाया जाएगा और फाइनली सिलेक्टेड पंद्रह सौ इकसठ बच्चे होंगे एस सी के मेरिट में। कट ऑफ कम जाने का एक और रीज़न ये भी है कि बहुत सारे बच्चे जो होते हैं सीजीएल और सीपीओ की जो तैयारी करते हैं सीएचएसएल के, वो बस एग्जाम ही दे देते हैं, उसके बाद वो फिजिकल भी अटेम्प्ट नहीं करते, ठीक है। तो मेडिकल का कट ऑफ थोड़ा जब फिजिकल का कट ऑफ आएगा उससे कम ही ऊपर जाएगा। बहुत पिछले बार भी हुआ था कि फिफ्टी परसेंट लगभग लड़का एब्सेंट रह गया था, मतलब फिजिकल ही देने नहीं आया था। इसका यही मेन कारण होता है कि बहुत सारे बच्चे एग्जाम तो दे लेते हैं, बशर्ते या तो उनका हाइट नहीं होता, या तो एग्जाम देखने के लिए दिए थे, या तो उनको जाना नहीं था। ऐसे बहुत सारे बच्चे थे। और सबसे बड़ी बात यही होती है कि हायर मार्क्स वाले वही बच्चे होते हैं जो सीजीएल की तैयारी कर रहा है, उसका अच्छा नंबर होता है लेकिन वो जाता नहीं है। तो इस बात को ध्यान में रखते हुए हम कुछ expected cut off Naxal district के लिए तैयार किए हैं। जैसे कैटेगरी वाइज अगर हम सीट पहले बता देते हैं आपको, जैसे बताते चलते हैं, जैसे कि अगर बिहार नक्सल डिस्ट्रिक्ट की बात की जाए तो जैसे यूआर में आपको 720 सीट है, ये जो बढ़ गया है वैकेंसी बढ़ने के अनुसार मैं बता रहा हूँ। फिजिकल आपका लगभग बेरासी से छियासी पे आपको फिजिकल के लिए एडमिट कार्ड आ जाएगी हंड्रेड परसेंट, और आपका मेरिट 102 से 106 के बीच बन जाएगा। क्यों कम जा रहा है मैंने सारा कारण बता दिया है आपको। ओबीसी का देखा जाए तो 422 पोस्ट है, 80 85 फिजिकल के लिए जाएगा और 100 से 104 के बीच में मेरिट बन जाएगा। एसटी की देखा जाए तो 14 पोस्ट है। मैंने इसको लगभग ओबीसी के लगभग में इसलिए रखा है क्योंकि इसका जो पोस्ट है 14 ही पोस्ट है, ठीक है। इसके अनुसार इसका कट ऑफ फिजिकल के लिए 80 85 जाएगा और यहाँ मेरिट, मेरिट के लिए 100 से 104 जाएगा। ये नॉर्मलाइज होने के बाद का स्कोर मैं बता रहा हूँ, ये रो मार्क्स नहीं है, ये नॉर्मलाइज होने की बाद की कट ऑफ है जो एक्सपेक्टेड है। एससी कैटेगरी 250 पोस्ट है, इसका पैंसठ से सत्तर फिजिकल के लिए जाएगा और 80 से पचासी पे मेरिट बन जाएगा। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो 155 सीट है, उनासी से बिरासी इसका फिजिकल के लिए कट ऑफ जाएगा और निन्यानवे से 102 तक इसका मेरिट बन जाएगा, ठीक है। और टोटल आपको पता होगा नक्सल में पंद्रह सौ साठ इकसठ सीट है इसमें, ठीक है। किसी किसी भाई को अगर लग रहा है कि इतना कम कट ऑफ नहीं जाएगा तो आप इस पॉइंट को ध्यान में रखेंगे। पहले 16 जिला था, अब मात्र 10 जिला बचे हैं, ठीक है। और इस पॉइंट को भी ध्यान रखेंगे, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो कि एग्जाम देते हैं, फिजिकल अटेंड करने नहीं जाते हैं, तो इस बात को भी ध्यान में रखना है।
चलिए तो हम लोग अब बिहार के जनरल डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे हुआ क्या कि बिहार के जनरल डिस्ट्रिक्ट में सोलह जिला आते थे, ठीक है, लेकिन अब क्या हुआ है इस बार कि नक्सल से छः जिला को निकाल दिया गया है, जो छः जिला अब बिहार के जनरल डिस्ट्रिक्ट से क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। तो इस बार थोड़ा जनरल डिस्ट्रिक्ट में फाइट ज़्यादा होने वाला है, बशर्ते पिछली बार से तो डबल सीट है। तो इस बार जनरल डिस्ट्रिक्ट में अठारह सीट है, हम उसके अनुसार जनरल डिस्ट्रिक्ट के लिए Expected Cut-off के बारे में चर्चा करेंगे। जैसे अगर बिहार के जनरल डिस्ट्रिक्ट मेल की बात करें हम, तो यूआर में आठ सौ अंठावन वैकेंसी है। फिजिकल की कट ऑफ छियानवे से सौ के बीच में रहेगी और इसका मेरिट जो है एक सौ बारह से एक सौ चौदह के बीच में जाएगा। ओबीसी की बात करें तो 504 पोस्ट है, इसका जो physical का कट ऑफ होगा चौरानवे से अंठानवे जाएगा और मेरिट जो होगी 110 से 112 के बीच में जाएगी। एसटी की बात करें तो 17 पोस्ट है इसमें, पंचानवे से संतानवे physical के लिए कट ऑफ और 110 से 112 के बीच में इसकी मेरिट जाएगी। एससी का इसलिए मैं ओबीसी के लगभग बता रहा हूँ क्योंकि जो इसका पोस्ट है सिर्फ सत्रह ही है, ठीक है। एससी की बात करें तो दो सौ अंठानवे पोस्ट है, सतहत्तर से अस्सी इसका physical के लिए कट ऑफ और बानवे से पंचानवे इसका मेरिट जाएगा। ई डब्ल्यू एस की बात करें तो बानवे से छियानवे इसका physical के लिए कट ऑफ और एक सौ आठ से एक सौ बारह तक इसका मेरिट जाएगा। आपको कोई ना कोई पोस्ट इसमें पक्का हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। कट ऑफ लगभग सेम रहेगा क्योंकि इस कट ऑफ बनाने के पीछे बहुत सारा चीज़ को देखा गया है। पिछला साल का कट ऑफ, इस साल का कट ऑफ, बहुत सारा चीज़ को मिला के इस कट ऑफ को मैंने एक्सपेक्टेड बताया है। तो आपको जैसे पता ही होगा रिजल्ट लगभग रिजल्ट लगभग पंद्रह अप्रैल तक आ जाएगा, तो पता चल ही जाएगा क्या कट ऑफ होने वाला है। बशर्ते बहुत सारे बच्चे के मन में एक होता है कि क्या हम physical की तैयारी करें या नहीं करें। एक Expected Cut-off हो जाने से थोड़ा मन में संतुष्टि होती है और हम उस काम को अच्छे से कर पाते हैं। तो अगर आपका मैंने जो बताया Expected Cut-off के अंतर्गत आपका है तो आप हंड्रेड परसेंट आ जाइएगा, मेरा विश्वास कीजिए। बहुत सारी चीज़ को देखते हुए मैंने बनाया है और बहुत सारे वैकेंसीज आपके सामने है और आपको भी कहीं ना कहीं लग रहा होगा कि हाँ ये हो सकता है, ऐसा ही कट ऑफ जाएगा। तो यही था फिलहाल वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, अगर कुछ डाउट हो तो कमेंट कीजिएगा, हम सब कमेंट का रिप्लाई करते हैं, कमेंट का रिप्लाई करेंगे। चलिए ठीक है, तो धन्यवाद।